हेलो, मैं हूं नीतू कुमार और आप देख रहे हैं E24 का यूट्यूब चैनल और Facebook पेज। आज बात करेंगे Bollywood की एक ऐसी मोहब्बत की जहां सगाई तो हो गई लेकिन शादी नहीं हो पाई। जी हम बात कर रहे हैं Abhishek बच्चन और Karisma Kapoor की। जी हाँ, बच्चन फैमिली और कपूर फैमिली में पहले भी एक रिश्ता हो चुका था। वो रिश्ता हुआ था श्वेता बच्चन का और कपूर खानदान में रितु नंदा के बेटे निखिल नंदा का। और इसी शादी में जो है Abhishek बच्चन और Karisma Kapoor की दोस्ती बढ़ी थी। बात आगे बढ़ी तो फिर जो है शादी तक भी बात शुरू हो गई। साल 2002 में अमिताभ बच्चन की एक किताब जो है वो लिखी गई थी और उसको खुद जया बच्चन ने लिखा था। और उस किताब के लॉन्चिंग पर जो है बच्चन फैमिली ने इस बात का ऐलान किया कि करिश्मा कपूर अब उनके परिवार का हिस्सा बनने वाली हैं। उस वक्त जो है रणधीर कपूर भी वहाँ मौजूद थे, करीना भी थी, बबीता भी थी और पूरा बच्चन परिवार भी था और सबने एक साथ फोटो खिंचवाई। करिश्मा बहुत खुश नज़र आ रही थी, Abhishek बहुत खुश नज़र आ रहे थे। दोनों की सगाई का ऐलान हुआ था और जो है Bollywood में कहा जा रहा था कि अब एक बड़ी शादी का इंतज़ार है, कपूर और बच्चन फैमिली के बीच एक और शादी होने वाली है। तो आपको बता दें कि करिश्मा जो है उम्र में Abhishek से एक साल बड़ी थी और देखा जाए Bollywood में करियर के बात करें तो उनसे करीब 10 साल पहले ही, वो 9 साल पहले ही लॉन्च हो गई थी। 1991 में फिल्म प्रेम कैदी आई थी। उस समय करिश्मा की उम्र बहुत छोटी थी, करीब 16-17 साल की थी और उनको वैसे तो उनको बॉबी देओल के साथ फिल्म बरसात से लॉन्च होना था, लेकिन बरसात को बनने में काफ़ी टाइम लग गया तो करिश्मा जो है इतना इंतज़ार नहीं कर सकी। और 1991 में उनको जो पहली फिल्म प्रेम कैदी, जो कि एक साउथ की फिल्म का हिंदी रीमेक थी और उसको साउथ के ही मेकर्स ने बनाया था, उन्होंने वो फिल्म साइन कर ली और हरीश के साथ वो लॉन्च हुई थी। करिश्मा को इस फिल्म से ना तो ये पहली फिल्म हिट हुई, ना ही उनकी कोई ग्रैंड लॉन्चिंग हुई, लेकिन बाद के दिनों में जो है करिश्मा ने अपना अच्छा करियर बना लिया। गोविंदा के साथ उनकी जोड़ी अच्छी बन गई थी। और फिर जो है जब Abhishek बच्चन के साथ उनका रिश्ता जुड़ा तो वो जो समय था वो करिश्मा के करियर का ढलान का वक्त था। और वहीं Abhishek बच्चन जो है उन्होंने करिश्मा की बहन करीना के साथ जो है साल 2000 में जो है वो रिफ्यूजी फिल्म आई थी, इस फिल्म से वो लॉन्च हुए थे। उनको भी Bollywood में कह सकते हैं 20 साल आ, हो गए और उन्होंने जो है फिल्म बहुत ज़्यादा चली नहीं थी, लेकिन ठीक है वो अमिताभ बच्चन के बेटे हैं तो इस वजह से जो है उनको फिल्में जो है मिलती रहीं और लोग जो है उनमें एक उभरता हुआ स्टार देख रहे थे। करिश्मा और कपूर फैमिली को भी यही दिखा था और उन्होंने भी इस रिश्ते के लिए मतलब हामी भर दी। दोनों चाहते थे कि वो शादी हो और अमिताभ बच्चन भी खुश थे, उनके परिवार के लोग भी खुश थे, वहीं कपूर फैमिली भी खुश थी। लेकिन अचानक ये जो रिश्ता है ये टूट गया, किसी को पता नहीं चला आखिर क्या हुआ, क्यों जो है Abhishek बच्चन और करिश्मा की सगाई टूट गई। तो किसी ने कहा कि Abhishek का करियर अच्छा नहीं चल रहा था, इस वजह से करिश्मा की मां बबीता कपूर ने इस पे मतलब उन्होंने ये रिश्ता तोड़ा। तो वहीं ये कहा जा रहा था कि करिश्मा को लग रहा था कि वो जब बच्चन फैमिली में उनकी शादी होगी तो फिल्मों में काम नहीं कर सकेंगी, उनको बंधन में रहना होगा। बहुत सारी बातें आई। बाद के दिनों में एक टीवी इंटरव्यू में जया बच्चन ने कहा कि शादी, ये जो सगाई है इसको Abhishek ने तोड़ा था। एक दिन उन्होंने अचानक कहा कि मुझे नहीं करनी है शादी, और उसके बाद जो Abhishek को सही लगा हमने वही किया, क्योंकि जिसको शादी करनी थी वो नहीं खुश था। तो फाइनली ये जो है रिश्ता टूट गया। लेकिन ये एक बहुत बड़ा राज है कि ऐसी आखिर क्या बात हो गई थी कि बच्चन फैमिली ने अचानक जो है Karisma Kapoor के साथ जो सगाई हुई थी वो सगाई टूट गई। बाद के दिनों में Abhishek से उनका सगाई टूटा। दूसरी तरफ जो है उनकी संजय कपूर नाम के दिल्ली के बिजनेसमैन से उनकी शादी हो गई। 2003 में ये 29 सितंबर के दिन ये शादी हुई थी। दूसरी एक तरफ रिश्ता टूटा, उसके 6-7 महीने बाद ही करिश्मा की जो है शादी हुई और उसके बाद उन, लेकिन उनकी शादी भी बहुत अच्छी नहीं चल सकी। आपको बताएं कि शादी के दो साल बाद ही पति पत्नी के रिश्ते में तलखी आने लगी। समायरा, बेटी समायरा को लेकर भी दोनों कोर्ट गए। उसके बाद करिश्मा, लोगों ने उनको जो भी हो कोर्ट की तरफ से कहा गया कि आप अपने बच्चे की खातिर जो है आप दोनों सुलह कीजिए। कुछ दिनों तक दोनों के बीच सुलह रही, लेकिन बाद में फिर दोनों के बीच जो है रिश्ते बिगड़ गए। बेटे कियान के जन्म के बाद जो है करिश्मा पूरी तरह से मुंबई आ गई और अपने पति से अलग रहने लगी और उनका फिर 2016 में जो है पति के साथ मतलब पूरी तरह से तलाक हो गया। उनके पति की अब दूसरी शादी हो चुकी है, उनके पति की ये तीसरी शादी है। और उसके अलावा बताएं करिश्मा के भी लाइफ में कोई आया था, वो भी शादी करने वाली थी, लेकिन जो है बाद के दिनों में उनको लगा कि उनके बच्चे बड़े हो रहे हैं और ये जो है उनकी शादी करने का समय नहीं, उनको अपने बच्चों का करियर बनाना है, बच्चों की देखभाल करनी है, तो ऐसे में करिश्मा ने शादी नहीं की। वहीं Abhishek बच्चन की बात करें तो साल 2007 में उन्होंने जो है ऐश्वर्या राय बच्चन से शादी की। उन दोनों की शादी बहुत शानदार चल रही है। उनकी आठ साल की बेटी है आराध्या और हैप्पीली मैरिड है Abhishek बच्चन। ये बात अलग है कि Abhishek बच्चन का करियर उतना शानदार नहीं चल रहा है, लेकिन Abhishek बच्चन जो है एक्टर तो वो अच्छे हैं ही, लेकिन शायद उनको वैसा डायरेक्टर नहीं मिले, वैसे फिल्म मेकर्स नहीं मिले जो उनके अंदर छुपे युवा को निकाल सके, जो उनके अंदर छुपे गुरु को निकाल सके। बहुत सारी हिट फिल्में जो है Abhishek दे चुके हैं, लेकिन शायद उनको वैसे फिल्म मेकर्स नहीं मिले जो उनके सही प्रतिभा को पहचान सके और उनको अच्छी फिल्में दे सके। तो खैर Abhishek बच्चन को इंडस्ट्री में एक जेंटलमैन कहा जाता है। ऐश्वर्या के साथ शादी करके वो बहुत खुश हैं। वहीं करिश्मा जो है उनकी मैरिड लाइफ बहुत सक्सेसफुल नहीं रही, लेकिन वो Bollywood की एक अच्छी आ, कह सकते हैं टैलेंटेड, खूबसूरत और अच्छी एक्ट्रेस रही और उनकी जो गिनती है नब्बे के दशक में टॉप फाइव एक्ट्रेसेस में से हुआ करती थी।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप entertainment की कोई भी खबर मिस ना करें। चाहे Bollywood और टीवी से जुड़ी बिग न्यूज हो या स्टार्स का लाइफस्टाइल, बी टाउन की कोई पार्टी हो या सेलिब्रिटीज की डेटिंग, फिल्म और टीवी इंडस्ट्री की गॉसिप हो या कंट्रोवर्सीज, हर वीडियो मिलेगा E24 पर। तो फिर धमाकेदार entertainment के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए E24।